चलो वाला क्वेस्चन अप्लोड हो गया है यूट्यूब पर अच्छा कल हम लोगों ने जो क्वेस्चन देखा था वो था अमाल गमेशन का यस और नो अच्छा हम लोगों ने जो कल क्वेस्चन देखा था वो था अमाल गमेशन का अमाल गमेशन अभी जो हम क्वेस्चन देखेगे वो कौन सा रहेगा एक कमिनी दूसरे कमिनी को एप्सॉप करती है वो वाला रहे गा अबी बरवर और इसके बाद कली मैंने बताया अभी यह वाला question का question कर रहे अभी next question next lecture रहेगा इसके उपर absorption और उसके बाद वाला lecture किस पर external reconstruction यह इसके बाद वाला ठीक है अच्छा ये क्वेश्चन कब आया था वो देखो ये क्वेश्चन है था मार्च 2011 में ये क्वेश्चन है था मार्च 2011 मुंबई युनिवर्सिटी में मार्च 2011 में आया था ये क्वेश्चन मुंबई युनिवर्सिटी में अच्छा ये है अभी हम लोग कौन सा क्वेश्चन कौन सा केस स्टड़ी करेंगे कल हमारा हो गए अमाल कमेशन में थोड़ा सा रीकेप हलका सा अमाल कमेशन में क्या किया था दो कंपनीस थी दोनों कंपनीस लिक्विडेट होके एक नया कंपनी बना था यही हमने देखा था कल बरोबर अच्छा आचा किस कि बुग बनाई थी तो वह पहले पर्चेस कंसिडरेशन बनाय था मैंने हम लोगों ने यह देखा है कि अमाल गमेशन तीन स्टेप्स में होता है पर्चेस कंसिडरेशन बनता है बरोबर पर्चेस सुनी था बोलो लेक्चर में बीजी है अधिन नेटवर्क नहीं होगा बार रिजाएं कि दिरसें कि अधिक अमाल गए कि नहीं कल हां हां दो कंपनी लिक्विडेट होके एक कंपनी बनी अचा तीन स्टेप्स में बनता है हमारा अमाल कमेशन का टोटल पहले पर्चेस कंसिडरेशन उसके बाद में अरे फिर जन्रल एंट्रीस जर्रल एंट्रीस अरे जर्रल एंट्रीस नहीं बहुत तुम क्या स्टेप्स भूल जाते हो पर्चेस कंसिडरेशन पहला सेकेंड जो लिक्विडेट होती है वो कंपनी की बुक्स प्लोज होती है वो है सेकेंड अपना स्टेप जो बुक्स बंद होती है जो कंपनी बंद होती है उनकी बुक्स बनाने की और तीसरा जिस कंपनी के साथ वो मर्ज हुआ है वो बरोबर और कौन से तीन स्टेप से बोलो पीसी फिर प्लोजिंग बुक्स लेकिन किसकी बुक्स क्लोज करने के कंपनी बंदोर यह उसकी और तीसरा जिसके साथ मर्ज हो रही है उसका न्यू कंपनी यह तो फिर एपसोब कर रही है वह कंपनी का books after amalgamation तीन स्टेफ में हमारा question पूरा complete हो जाता है यही तो हम लोगोंने कल देखा था तो अब भी भी हम लोग देखेंगे क्या आप लोगों का ना घर पे revision हो रहा है book तो खोलती ही नहीं हो at least वो अपने video lecture से वो तो देखो train में time pass हो जाएगा जब देखते रहोगे mobile में डालके देखो क्या अभी YouTube पे upload हो गया वो कल का lecture देखो वो ठीक है download कर दो YouTube से और देड़ घंटे का वो serial देखने से अच्छा है कुछ समझे ओके आच्छा तो अब यहाँ पर हम लोग करेगे absorption इसमें भी तीन चीज़ होगी जो company बंद हो रही है उसका purchase consideration उसके बाद में यस जो company बंद हो रही है उसका closing book और जिस company के साथ में वो merge हो रहा है वो वाला उसका उसका book बनाने का तीन करने का है लेकिन अब यह question में देखते है March 2011 में क्या आया था बरोबर see the question balance sheet as on 31st March 2012 कौनसी दो company है यहां बोड़ पर देखो रहूल एंड मेहूल ठीक है रहूल कमपनी में equity shares पांस लाख मेहूल में तीन लाख 10% preference shares देखो रहूल में 10% नहीं है रहूल में 12% है परोबर और मेहूल में 2 लाख है 10% preference shares रहूल में 12% 3 लाख जनरल रिजव कितने है 1 लाख and 1 लाख 21,000 profit and loss account है 50,000 and 40,000 statutory reserve 20,000 and 10,000 कल भी हमने देखा था कि यह एक different है इसका एक special entry बनते है स्टेट्यूटरी रिजव का 9% debentures 1,50,000 and 1,50,000 predators है 1,59,000 और other current liabilities है 60,000 and 40,000 यह case है assets में goodwill देखो राहूल के case में goodwill नहीं है लेकिन मेहूल के case में कितना है 50,000 building राहूल के case में 3,00,000 and मेहूल के case में 4,00,000 machinery 1,90,000 furniture 20 and 10 investment 2,50,000 data 3,00,000 and 1,50,000 stock 1,00,000 and 1,00,000 other current assets 2,30,000 and 50,000 bank 30,000 है 20,000 अब यहां पर अमलोग देखो total कितने adjustment है 7 adjustments परोबर चलो राहूल लिमिटेड टेक्स ओवर the business of मेहूल लिमिटेड कौन किसका business ले रहा है बोलो ओके राहूल लिमिटेड किसको टेक ओवर कर रहा है absorption किसको बोलते है दो company already market में है existing है क्या कोई नई company बन रही है एक पूरानी company दुसरे पूरानी company को absorb कर रही है इसमें कोई doubt कि इसको बोलता है case of absorption अब मुझको बोलो कौन सी company close हो रही है मेहूल लिमिटेड क्लोज हो रही है कौन किसको purchase consideration देगा रहूल मेहूल को देगा याने रहूल लिमिटेड हैस टू पे दवर्थ तू मेहूल बरवर्थ आभी हमको वो याने देखो steps देखो कैसे बनते जा रहे है सबसे पहले कौन किसको purchase consideration देगा वो बात पर आना चाहिए तो वो बात हम लोग को पता चल गई कि PC पे करने वाला है रहूल रहूल को purchase consideration पे करना पड़ेगा इन फेवर आप मेहूल और हमको ये भी मालूमे कि purchase consideration पे करने के लिए वो preference shares, equity shares, cash ऐसे अलग-अलग प्रकार से दे सकता है purchase consideration बनाने के लिए हमारे पास दो method होती है एक तो lump sum वो तो चलो ठीक है वो आपको ज्यादा आते ही नहीं है आपको आएगा payment, net, net asset, net payment अच्छा first preference किसको देने का? payment सबसे पहले payment पर दियां दो, payment से अगर काम बनता है तो फिर सिधा आगे निकल जाओ, payment बना के आगे निकलो in case payment से हमारा काम नहीं बन रहा तो net asset method बनाओ समझ में आए? तो दो method में से कभी-कभी दोनों बनाने की देगी, कभी-कभी सिर्फ कोई भी एक बनाने की देगी खीक है? तो अभी हम लोग यह देखते हैं कि क्या दोनों बनाने पड़ेगा या एक ही बनाने पड़ेंगे बरोबर? तो देखो, payment अचा यहाँ पर terms of amalgamation दिया है, all fixed assets अभी इसमें fixed assets कौन से है? गुडविल, बिल्डिंग, मशिनरी, फर्नीचर fixed assets other than goodwill, याने गुडविल को छोड़ कर, building, machinery, फर्नीचर, इसकी बात, यह तिनों के बारे में क्या बोला है हम लोगों को? जराब हो देखो take on over rate 20% above book value, याने इन लोगों को plus 20% पे ले रहा है, राहूल लिमिटेड, मेहूल लिमिटेड के पास से यहाँ पे कोई doubt, नहीं न, खीक है, आगे देखो, आगे देखो, 20% above book value and current assets, other than cash and bank balance, याने इसको छोड़ दो, तो बचे क्या current assets में, यह तिन, तो यह तीनों को, क्या है, यह तीनों के बारे में क्या दिया हुआ है यह तीनों के बारे में क्या दिया हुआ है, तो are valued at 15% below book values, यहने इनको 15% come values पे ले रहा है, ठीक है, ओके, next, goodwill, जब भी भी question में goodwill आएगा, be careful, net asset method बना दो, net asset method बना दो, तो यहाँ पर हम लोगों को net asset method बनाने के time पे, हम लोग क्या करेगे, यह तीनों assets लेंगे की नहीं, net assets में, पहलो assets लिखेंगे उसमें, बरोबर, उसके बाद में क्या करेगे, data stock, current assets वो भी ले लेंगे, बरोबर investments का बात चुड़ा, अच्छा, हाँ, net asset method में, हम लोगों ने, कल, अमाल गमेशन में, दो companies के assets लिखेते हैं, क्या इसमें भी दो companies के assets लिखेंगे, राहूल का क्यों लिखने का है, कली मेहूल का ही आएगा, एक ही column ना, purchase consideration किसका बनने वाला है, तो मेहूल का, जो भी कराए, वो भाव लगाता है, कि मेरे assets इतने में खरीदो, बात समझो, वो क्या बोलेगा, मेहूल कंपनी ने यहाँ पर बता दिया ना, कि मेहूल कंपनी बोलेगी, मेरे यह assets को इतने में खरीद रहा है, राहूल, तो खाली मेहूल का एक ही column बनेगा, बरोबर, उसके बाद, ओके, यह तीनो, और यह तीनो, हम लोग assets में लिखेगे, गुडविल to be considered as worth of rupees, 1,50,000, कल, हम लोगों ने last lecture में क्या किया था, balancing figure को गुडविल बनाया था, आज गुडविल directly दे दिया है, 1,50,000, यह भी किदर लिखो गए, PC में, राइट, अब मुझको यह बोलो, कौन गुडविल कमांड कर रहा है, और एक sentence बढ़ो न, गुडव मेवुल न, मेवुल बोलेगा, हमको गुडविल दो, तो ही हम आएंगे, समझ मैं, गुडविल हमेशा इस प्रकार से मेवुल गुडविल को कमांड कर रहा है, कि हमको गुडविल मिलेगा, 1,50,000 का, यहां तक कोई doubt, तो purchase consideration बनाने के time पे, net asset method अगर हम follow करते है, तो कौन-क बिल्डिंग, machinery, furniture, तीनों को, पंसा मेहूल का या रहूल का, मेहूल, तीनों का 20% added value आएगा, उसके बाद, data, stock, other assets, तीनों का 15% minus value आएगा, उसके बाद में, यह हो गया हमारा asset side, अचा हां, बैंक, अचा हां, बैंक के बारे में कुछ information, other than cash and bank, जो values नहीं दी है, जो item के बारे में कुछ बोला ही नहीं है, और उसकी value भी नहीं दी है, वैसे asset को book value पे ले लो, यह हमने last lecture में भी देखा था, जो asset, सुनो, जो asset के बारे में कुछ भी information नहीं दी है, और नहीं उसकी कोई value दी है, that means information नहीं दी है, तो value कहां से दी होगी, कैसे ले लो, book value के ले लो, हमको कोई अधिकार नहीं है कि उसको वहां से ना ले, unless वहां पे information दी हो कि उसको मत लो, तो ही मत ले ना, बात समझे, यहां तक कोई doubt, अब next, equity यह आगड़ हमारा main, main, main जो है payment, net payment, net payment, net payment में क्या लिखा है देखो, equity shareholders of Mayhul Limited, बस, Mayhul, अभी assume करो, देखो, हम लोग Rahul Limited है, और हम लोग Mayhul Limited को purchase कर रहे है, कौन किसको purchase कर रहे है, याने हम लोग, हम लोग, हम लोग, मेhul को purchase कर रहे है, जब मेhul को purchase करेगे, तो हमको, उनको कितना देना पड़ेगा, तो देखो, equity shareholders of Mayhul Limited are to be issued, 8 equity shares, 10 रुपई का, 12 रुपई में, याने premium कितना हुआ? for every 5 equity shares in Mayhul Limited, याने देखो, her for every 5 equity shares, अच्छा, याने हर 5 shares पे कितना share मिलेगा? 8, तो Mayhul के पास कितने shares है? वो देखो पहले, याने देखो बोड़ पर, equity shares से 3 लाख रुपई के, 3 लाख रुपई के equity shares, 10 रुपई के each, याने कितने हुए? 30,000, तो 30,000 equity shares को कितना मिलेगा? यहाँ पे मिल रहा है, 5 shares पे, 8 shares, तो 30,000 shares पे कितना देना पड़ेगा? cross multiply, यह question मार गए न, तो 30,000 into 8, 30,000 into 8 upon 5, जिसका कितना आया? 48,000, यह समझें, कैसे आया? now see, इसका मतलब कि 48,000 का हम लोग, 48,000 तो shares देने पड़ेगे, वो भी कौन से price पे? 10 रुपिस के हैं, लेकिन 12 रुपिस में देगे हैं, इसमें भी दो बाते हैं, 10 रुपिया है हमारा share का, जिसको बलते है share capital, 4,80,000, और premium कितना है? यहां तक कोई doubt, अब हम लोग, हम लोग राहूल लिमिटेड है, हम लोग देंगे, 5,76,000, हम लोग कितना देंगे? 5,76,000 हम लोग देंगे, लेकिन वो किस प्रकार से देंगे तो? इक्विटी शेर के फॉर्म में, now, see, for every 5 इक्विटी शेर्स in मेहूल लिमिटेड, balance of purchase consideration to be paid in cash, अब यह balance कितना है? अब यह हम को क्या मालूम? हमें तो पता ही नहीं कि balance क्या है, यहां हम लोग अटकते हैं, अब मेहूल बोल रहा है कि उनको payment करो, क्योंकि हम तो खरीदना चाहते हैं, मेहूल को, तो हमने कहां ठीक है भाई, तेरे को हम लोग shares देंगे, 5,76,000 के, जिसमें premium भी including, ठीक है? वो कह रहा है, जो balance बचेगा, वो cash में दो, अरे बैलेंस कितना बचेगा? तो दो करोड बोल, पांच करोड बोल तो क्या देने का कैश में अब ये बैलेंस जुनना पड़ेगा की नहीं ये बैलेंस जुनने के लिए हम लोगों को करना पड़ेगा net asset method assets minus liabilities वहाँ पे कितना आता है देखेंगे तो balance मिल जाएगा न समझे net asset method कैसे कैसे अपने को ये पता चलना चाहिए कि net asset follow करूँ या net payment method follow करूँ समझे तो वो हमको इस प्रकार पता चलता हम net payment ही करने गए देखो हमने सोचा net payment से थोड़ा छोटे में काम बन जाएगा तो आगे निकल जाएगे लेकिन यहाँ पर हम लोग अटक गए net asset अभी करना ही पड़ेगा बरोबर तो हम लोग net asset method तो करेंगे 10% preference shares of mehul limited are to be issued sorry are to be paid at 10% premium बस इतने बात को समझो कि मेहul limited के जो दस्टक का preference shares है अभी हम लोग राहूल है हमारी जो हम लोग जिसको acquire करना चाहते है वो company के जो preference share holders है उन लोग क्या कह रहे है कि भाई उनके जो preference share है उसको 10% पर redeem करो अब उनके preference shares कितने रुपीज के है मेहul के preference shares देखो यह यह यहाँ 10% preference share से 2,00,000 रुपई के तो 2,00,000 रुपई का payment हमको करना है लेकिन कैसे करना है तो 2,00,000 रुपई पे 10 टक का premium पे करना है तो 2,00,000 पे 10 टक का कितना आया 20,000 यहने हम लोगों को 2,00,000 के बदले कितना देना पड़ेगा उन लोगों को 2,00,000 देना पड़ेगा बात समझो जाएगा लेकिन क्या cash दे रहे हम लोग हम लोग राहू लिमिटेड है हम लोग cash नहीं दे रहे हैं सामने shares दे रहे हैं preference shares दे रहे हैं इसी यहां तलग purchase consideration समझे तो हम लोग क्या क्या दे रहे हैं वो देखो अगर हम लोग बात करें एक हम लोग क्या दे रहे हैं equity shares कितने shares दे रहे हैं अभी हमने calculate किया था कि नहीं कितना है था हाँ 48,000 equity shares थे ना चलो वो यहां पर दिखाई देते है आठ shares पे 5 shares तो 30,000 shares पे कितना यह cross multiply किया था था तो 30,000 into अरे sorry 5 shares पे 8 shares मिल रहे है cross multiply 30,000 shares पे 8 shares बरवा नीचे 5 shares कितना आया 48 shares 48,000 sorry 48,000 shares अब यह कैसे दे रहे 48,000 काम लो पुरा payment कैसे कर रहे है 12% 12% नहीं 12 rupees पे कर रहे है तो rupees में बोलो file x 76,000 क्या यह समझे अच्छा हो capital भी है और premium भी है उसका further bifurcation करके दिखाऊ चलेगा आगे की तरफ उसमें से capital कितना है premium कितना है बोर्ड पे जगा नहीं है तो मैं वह ब्रॉप कर रहा हूँ आप लोग working में कर देना ठीक है अच्छा उसके बाद दूसरा हम लोग क्या दे रहे है 10% नहीं लेकिन कितना उनको 10% था तो हम लोग उनको सामने कितना दे रहे है 12% दे रहे हैं उनको percentage पर ध्यान रखो 12% प्रिफरंट शेर्स देंगे उनको ठीक है और कितने रुपिस के देंगे तू लेक 20,000 के क्योंकि उनके पास कितने शेर्स है दो लाग के है ना पर उनलोग तयार नहीं है दो लाग में मन के लिए वो बोल रहा है दस्टक का प्रिमियम चाहि यह है थीक है भई तेरी भी बात सुन ली ले रहे तू लाग 20,000 के शेर्स हमारे पास है दस्टक का प्रिमियम पे दिए तो 2000,000 के हम लोग जो शेर्स दे रहे है उसके एक शेच की किमत कितनी है यहां पर नहीं दिया हुआ है देखो question में यहां पर नहीं दिया हुआ है यहां पर नहीं दिया हुआ है तो यही वाली value लो कितना है 100 रुपीस ना उनके बास 100 का था तो हम भी 100 का देंगे क्यों ऐसा किया question में नहीं दिया यहां adjustment में नहीं दिया so it will be assumed कि वह वही वाली value है तो divide by 100 याने कितना हो गया एक कितने shares हो गया है total या 200 भाई हाँ 2200 दोजार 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 प्रिफरेंज शेर इन्टू रुपीस 100 चा यहां तर लग कोई doubt sure sure ना ठीक है अभी listen listen हमने दो प्रकार से तो payment कर दिया लेकिन यहां पर क्या बोला है balance of PC to be paid in cash balance of PC to be paid in cash तो यहां पर हम लोग लिख देते cash और यह cash कौन सा रहेगा balancing figure लेकिन क्या है वो हम पो पता नहीं अगर एक amount रहती तो हम लोग answer करके आगे निकल जाते हैं यह एक amount के लिए हम पूरा net asset method follow करना पड़ेगा ऐसे तो हम लोग cash पे भी कर सकते हैं लेकिन exam में allowed नहीं work action करके बताना configurator Lucky God अगरा Pi I वरोबर तो अब क्या करते हैं हम लोग को अब लोग है ना है यहां पर हीक रिएading a 60 में नहीं कर दयते यहां पर पूरा net asset मेथर बना देते मे , सब्णि के पहले यह एक दो और तीन एड्जेस्मेंट देख लेते क्या है फिनेट असेट मेथड यहाँ पर बना देते यह रफ्तर के अच्छा इन्वेस्टमेंट्स नेक्ष्ट सी इन्वेस्टमेंट्स ओफ मेहूल लिमीटेड सी बोर्ड पर देखो आप इस चीज को तब ही समझ पाओगे जब आप यानि कि हम लोग यह सोचेंगे कि हम लोग राहूल है मेहूल को सेपरेट कर दो अब मेहूल की बात हो रही है यानि उसकी बात हो रही है मेहूल लिमीटेड के पास जो इन्वेस्टमेंट है उसकी बात है चलो मेहूल का investment देखो हमने ये पूरा asset के बारे में तो बात कर लिया लेकिन investment बीच में छुट गया था तो अब investment के बारे में क्या है तो now see investment of मेहूल लिमिटेड कितना है investment 50,000 का तो क्या है वही चलो उसके बारे में देखो represents investment in owned venture of face value of rupees 50,000 purchase net path which is to be cancelled before company is taken over बहुत simple है बहुत simple you know owned venture याने क्या company खुद debenture बेचती है public में debenture तो loan होता है loan capital है ये bank से loan ना लेते हुए company public से loan लेती है सामने एक certificate issue करके देती है कि भई लाव public से आम जनता से loan लो और उनको certificate दो कि ये certificate रखो हमने आपसे loan लिया है उसका proof है debenture वो certificate को debenture बोलते है अब ये debenture आप आपके पास रखो हमने आपका पैसा लिया है हम इसको use करेगे business करने के लिए हर साल इसके उपर आपको व्याज मिरेगा public खुश होती है चलो public ने loan दी और debenture लेके घर पे बैठ गी अब हुआ क्या debentures कहां गए company के अंदर है की बाहर है मैरे debenture का cap पैसा नहीं बोल रहा हूँ मैं debenture certificates कहां है company के बाहर है public के हाथ में है अब company क्या करती है वो ही debentures public के पास से वापस खरीद लेती है as an investment अपने balance sheet में फिर उसको वो show करती है तुम बात समझो क्या हुआ यहाँ पर company ने पहले debentures issue किये issue करने के बाद मैं वो ही debentures company ने फिर से खरीद लिये और own debentures के नाम पे asset में दिखाए अब मुझको बोलो जब 50,000 इसमें कितना 50,000 का है न अब debentures यहाँ पर कितना है 1,50,000 दोनों के बीच में relation समझो यह यह है 1,50,000 company ने debentures कितने के बेचे public में 1,50,000 public एक example दे रहा हूँ है 1,50,000 के debentures बाहर बेचे है यहाँ बाहर से loan लिया फिर इसमें से 50,000 का debentures वापस ले लिया और उसको asset के तौर पर बताया तो अब मुझको बोलो liability कितनी बची 1,000 यहाँ liability एक तरफ से कम हो गई सामने हमारा 50,000 का asset दीखा अब क्या करती है company उस asset को cancel कर देती है जैसाब हम लोग redemption of debentures chapter में own debentures sinking fund वगेरा है उसमें आई यह सब end risk समझे तो वो own debentures को cancel कर देगी अगर वो debentures को cancel कर देगी यहाँ पर क्या हुआ है हम लोग rahul limited है हमने क्या बोला मेवल को भाई देख तेरा वो जो debentures है ना 50,000 का वो हम लोग नहीं लेने वाले है वो debentures को तू cancel कर दा थुझके ही तो debentures है कोई बाहर खोड़ी नहीं investment किया हुआ है तो बात समझे जब मेवल limited अगर इस debentures को cancel कर देगा तो क्या purchase consideration में आएगा यह नहीं आएगा बात समझे क्या हुआ है यहां तक कोई doubt तो अब नहीं doubt आएगा इन्वेश्टमेंट्स ओफ राहूल लिमिटेड अब किसकी बात हो रही है राहूल याने हमारी हमारी बात हो रही है अब हमारा debentures में देखो जड़ा बात देखो इन्वेश्टमेंट कितना है दो लाग का है ना यह हमारा इन्वेश्टमेंट है क्या इसको purchase consideration में दिखाएगे नहीं दिखाएगे प्योंकि purchase consideration तो उसी गा बनता है जो भीक राओ भीक तो वो रहा है मेवल भीक रहा है हम थोड़ी ना भीक रहे यहां तक समझे अब हमारे इन्वेश्टमेंट के बारे में कुछ तो बोला है थोड़े सावधान हो जाओ पर बैठ कर इन्वेश्टमेंट आफ राहूल लिमिटेड इंक्लूड इन्वेश्टमेंट से नाइन परसंट डिबेंचर्स आफ मेवल लिमिटेड very, very, very important हमने ही वो debentures लिये हुए है चोर पकड़ा गया मेहूल लिमिटेट एन एकितने रुपीज के debentures बेचे बोलो ने, ने, स्टार्टिंग में कितने रुपीज के बेचे थे debentures इश्यू किये थे, देड लाग के उसमें से 50,000 के तो मेहूल ने वापस ले लिए और वो ही 50,000 को मेहूल ने as an investment बताया तो मेहूल का अब भी भी 1 लग का diventures भार है और वो किस के पास है राहूल के पास है समझे तो अब क्या अब जब हम उनका जब हम लोग उनके बिजनेस को खरी देंगे, तो उन लोग क्या बोलते हैं, जितना असेट से उतना पैसा दो, ठीक है, और liabilities का सब arrangement होता है, अब इसके अंदर हमारा ही पैसा लगा हुआ है, बात समझे हैं, यह हुआ, क्या लिखा है इसके बारे में, और face value of rupees 1 lakh purchased at rupees 95,000, इसकी एक छोटी से एक ही general entry आएगी, 1 lakh का था लेकिन 95,000 में setup हो गया, 5000 का फायदा हुआ की नहीं, goodwill का opposite capital reserve, कल भी देखे थे, उसकी entry हम लोग करेगे, anyway, क्या ये दोनो purchase consideration में आएगे, purchase consideration से इनका पूछ लेना देना नहीं है, last adjustments, वापस से देखो, एक दुसरे के साथ, ऐसे style में जोड़े हुए है, dators of rahul limited, अब rahul कौन है, हाँ, राहul, भले ही rahul इसका नाम है, पर इस टाइम पर राहul हम सब है, तो हम rahul है, अब, listen, dators का मतलब, पाइसा लेने का बाकी है, वो customers, अच्छा, हमारे पास ते जो बार बार उधारी में goods लेकर जाता रहेगा, वो ही dators होता है, कि नहीं, उधारी में लेकर गए, पैसा नहीं दे रहा, दे रहा है, याने थोड़ा टाइम से दे रहा है, ऐसे supplier होते हैं, जो उधार, वो तो creditors हो जाते हैं, लेकिन बाकी कौन होता है, हमारे तर लेन दिन रखने वाले, हमारे customers, उधारी पर लेकर जाने वाले customers ही हमारे डेटर्स ब लेकर बोलते हैं, और यहाँ पर देखो, आगे क्या लिखा है, dators of Rahul limited include 5000 due from Mehul, क्या due from, याने हमारे डेटर्स कितने हैं, Rahul के डेटर्स कितने हैं, देखो, 3 lakhs, यह Rahul के, याने हमारे 3 lakh के डेटर्स है, तो हमको 3 lakhs बाहर से लेने का है, that means, लेकिन वो 3 lakhs के अंदर 5000 की अमाउंट ऐसी है जो हम लोगों को मेहुल के पास से लेने की है और मेहुल को यह हम लोग खरीद रहे है तो बात समझे एक दुसरे के साथ ऐसा ताल मेल जोड़े हुए है और अब 5000 के बदले पुरी कमपनी हम लोग एपस उप कर लेंगे बरोबर ऐसा नहीं है कि 5000 के कारण वो कमपनी भी गया इसका मतलब ऐसा भी मत निकालना नहीं तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा अच्छा आप लोग ये question पहले लिख लो ठीक है उसके बाद में नहीं नहीं आप ये question लिख लो इसके बाद में मैं क्या करता हूं कि हाँ नहीं ये तो रखना ही पड़ेगा क्योंकि इसके basis पर हम लोग यहां पर बना देते हैं net asset method ठीक है अभी net asset method में हम लोग बना देंगे यहां पर purchase consideration के लिए उपर लिखेंगे net asset method ठीक है चलो पहले क्या लिखेंगे assets, assets में से हम लोग liabilities माइनस करेंगे लेकिन liabilities भी कौनसी liabilities माइनस करेंगे outs address liabilities चलो तो फिर हम लोग start करें एक-एक asset लेने का asset में हम लोगों को क्या बोले सबसे पहले क्या है देखो asset में goodwill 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 to be considered as worth rupees 150,000 है तो ले लो क्यों एक ही कॉलम मैंने बनाई है समझे okay goodwill बहुत बच्चे है ना इसको इस प्रकार याद रखते है बोलो absorption और Amal Commission हाँ वह absorption ना वह एक कॉलम वाला absorption एक कॉलम वाला है न तो वह याद रह जाता है goodwill हो गया उसके बाद next one Kelsey ले लो चलो Kelsey पर आप लोग मुझे का बोलता है अरे देखो हम लोगों ने यहाँ पर करके ही रखा हुआ है अभी listen जब भी adjustment पड़ो मैंने क्या कहा था कल भी कि जब भी question solve करने की बारी आएगी adjustment पड़ो उसको क्या है इसका meaning वह समझो करो अभी इसमें कैसा अब दुबार आएए पड़ने की जरूर नहीं आनी चाहिए क्योंकि यहां पर हमने पहले ही note down कर लिया कि इसको 20% high करो इसको 15% less करो inflate and deflate ठीक है चलो तो अभी आप लोग मुझे को बोलते जाओ building building हो जाएगी इसके अंदर हाइक होगा 480,000 machinery 108,000 ठीक है furniture 12,000 उसके बाद bad debts कहां बोल रहे हो debtors है कितना कितना आ रहा है जेखो कौनसी amount ले रही है debtors 150,000 है debtors उसको 15% से काम करो हम 85 तो directly है 100,000,000 है other current assets क्या कर रहे है इसके शीतल इसके रहे है calculation बरवर असा करो बरवर यहां तलब कोई डाउट कोई असट चुट गया बरवर बरवर question में दिया नहीं है कि उसको मत लो इसके लिए ले लो bank कितना है इसके टोटल करो fast fast इसके जो इसके इसके क्यों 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 कुआ जो बोलो कितने दस लाग 25 हजा सबका उतना आया चलो अब अभी देखते जाओ question में यहाँ पर question में दिया हुआ है 9% डिवेंचर एट 100 बरोबार हम लोग राहूल है और इसमें क्या agreement हुआ था हमारा मेहूल के साथ कि भई तेरे देड़ लाग के listen ये देड़ लाग के डिवेंचर में से मेहूल ने खुद ने देड़ लाग में से पचास ज़र को asset के तोर पे बताया था वो cancel की है याने यहाँ से liability पचास ज़र की काम हो गई बची कितनी इसके लिए डेटर्स कितने पे जाएगे समझे कैसे आया one leg हाँ उके उसके बाद में creditors और other current liabilities के बारे में कोई information दी थी question में अगर नहीं दिया है तो कौन सी value book value है हमारी creditors की 59,000 और other current liabilities पर्ट पर्टी तॉज़न चलो total करो total करो यह हो गया total liabilities लाइबिलीटी के लिए ना वन लाइक ना ना ने निटी नएक ना लाइक आओसा ना तुट्रम लाइक आओसा ना तो पूला ओके तो यहां पर हमको मिलेगा पर्चेस कंसीडरेशन यह रहेगा एट लैक्स 26,000 इतना पेमेंट होना चीह है न और यहां पर पेमेंट कितना हुआ है दोनों को अड़ करो 7,96,000 का पेमेंट हुआ है याने देखो आ गया बैलेंस बैलेंस है 30,000 यह बैलेंसिंग तो टोटल हो गया 8,26,000 समझे बैलेंसिंग फिगर आ गये यह हो गया हमारा पर्चेस कंसीडरेशन क्या था हम लोग को यह एक वर्ड पर से पता चला और यह एक अमाउंट करने के लिए हम लोगों ने पूरा पीसी बनाया यही हम लोग कैल्सी पर भी बना सकते थे है लेकिन हमान लो आता भी है कुछ भी हो लेकिन यह करना जरूरी है पीसी है यह यह दिशों करना जरूरी है यह पर्चेस कंसीडरेशन तो अपने को क्वेस्चन में बोला हुआ है फैस पर्चेस क्या यहां तलग कोई डाउट नहीं है बरोबर तो अभी आप लोग क्या करो यह पर्चेस कंसिलरेशन दोनों बना दो फिर आगे हम लोग करते हैं बैलेंशीट किसकी बुक में राहूल की बुक में और वही जर्रल एंट्रीस ही करेगे ना राहूल की लिख लो अभी जर्रल एंट्रीस इंदी बुक्स ओ राहूल सबसे पहले तो उनका जो लिक्वीडेटर होगा उसको प्रेडिटर बनाओ अच्छा लिक्वीडेटर क्या होता है कि आज हम लोगों को मेहूल कंपनी खरी दी करना है तो हम लोग मेहूल कंपनी के साथ जब हम डील करते तो जब कंपनी फॉर्मेशन के लिए जितना वक्त जाता है वैसा ही कंपनी लिक्वीडेशन के लिए वक्त जाता है वो एक लिक इसके लिए क्या करते है कि मेहूल कंपनी क्या करी कि अपने एक लिक्विडेटर अपॉइंट करेगी जिसके साथ राहूल कंपनी डील करेगी बात समझ में आई तो सबसे पहले पर्चेस कंशिडरेशन का इसके लिए यहां पर एंट्री आएगा बिजनेस पर्चेस अकाउंट डेबिट तू किसको 8,26,000 में बिजनेस अगर बाई होता है तो वो किसको पेमेंट करना है लिक्विडेटर को पेमेंट करना है लेकिन यह लिक्विडेटर किसका है तो मेहू लिमिटेड अकाउंट 8,26,000 एंट्री में कोई डाउट पहले बिजनेस खरीद लो अब बिजनेस खरीद हो को खरीद देंगे हम लोग तो हम लोग exactly क्या खरीद रहे उसके पास से राइट असेट शोर डेविट बैलेंस तो एक एक असेट बोलता है जाओ बिल्लिंग अकाउंट डेविट 4,80,000 एंट्री माशिनरी अकाउंट डेविट 1,08,000 एंट फिर फर निचर अकाउंट डेविट एंट्री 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 एंट्री अकाउंट डेवि मुझको याद हो गया श्टॉक अकाउंट डेबिट 85,000 अधर करन्ट असेट्स अकाउंट डेबिट 42,500 और कुछ है बैंक बैंक हाँ बैंक अकाउंट डेबिट 20,000 कितना पर्संट डिवेंचर स्थावो 9% 9% डिवेंचर अकाउंट 1,000,000 उसके बाद में 2 प्रिफरेंच श्याज नहीं है जो आउटसाइडर स्लियाबिलिटी है वो ही आएगी प्रिफरेंच वगेरा उसमें गया अपना पर्चेस कंसिडरेशन में 2 प्रेडिटर्स अकाउंट कितना फिर फिर प्रिफरेंच अकाउंट 40,000 फिर बस अब बिजनेस पर्चेस किया है न हम लोगों ने यह टैली कहा हो रहा है पर अबर हम लोगों ने जो बिजनेस पर्चेस किया हुआ है है तो यह यहां पर डिविट किया है न यह पहला एंट्री था यह दूसरा एंट्री है अब कि तीसरा एंट्री एक्चुली पेमेंट का होता है याने हम लोग कैसे यह पर्चेस कंसिडरेशन पे करते हैं कौन सा होता है तीसरा एंट्री पीसी डिक्चारज करते है उसका लेकिन इस केस में देखो एक उन दोनों का अंदुरूनी कुछ मामला है क्या है वो तो भई इसके जो डिबेंचर्स है वन लेक के अब हम लोग राहूल है हम लोगों ने वन लेक का डिबेंचर्स किसको हम लोगों ने वन लेक का डिबेंचर् हमारे लिए असेट है कि हमने मेहूल के डिवेंचर्स पर्चेस किये अपने पास रखे है यह तो हमारा असेट था ना और असेट है लेकिन हम लोग अभी वह कंपनी को ही खरीद लिए हम उसको एपसोप कर लिए वह कंपनी अभी हमारी हो गई तो हो तो यह क्या कोई और इंवेस्टमिन गिना जाएगा हम लोगोंने क्या किया उससेट को 90 यह जो डिवेंचर्स जो थे ना डिवेंचर्स 95,000 याने हमने क्या किया पहले इसको liability के तौर पे लिया उसकी liability को हमने अपनी liability समझा बात समझो उसकी liability को हमने क्या किया अपनी liability समझा और वो अपनी liability हम लोगों ने 95,000 में set off की तो हमारी liability हमने उसकी liability को जब हम अपनी liability समझ रहे है और उसको का गेन हो रहा है कि नहीं ठीक है तो सबसे पहले हम लोग इसकी एंट्री कार डालते हैं यहां पर पहली बात 9% डिवेंचर्स विल यह जो हमारे डिवेंचर से 9% यह लाइबलेटी के तौर पर नहीं दिखेंगे तो 9% डिवेंचर्स अकाउंट डेविट 1 लेक्ट के लेकिन हम लोग डिश्चार्ज कितने में कर रहे हैं हमारा पूरा इन्वेस्टमेंट जा रहा है ना असेट में से इन्वेस्टमेंट चला गया 2 इन्वेस्टमेंट अकाउंट देखो एक लाइबलेटी कम हुई तो unnLER इन्वेस्टमेंट कम हुआ हम लोग cash नहीं दे रहे और cash देंगे भी किसको मेवल तो अब हमारा हो गया मेवल लिमिटेड को हमने एपसोप कर लिया तो हम लोग क्या एंट्री कर रहे है कि जो मेरा इंवेस्टमेंट तेरे में है तू मेरे में आ जाए अब तेरा इंवेस्टमेंट क्या हमारा जो इंवेस्टमेंट जो हमने किया था वो बरोबर 95,000 तू जो 5,000 का credit में difference आया क्या होगा capital reserve account यहां तक समझे कोई doubt समझे आच्छा और एक इन दोनों के बीच में भाई चारा था न डेटर्स और क्रेडिटर्स का जो उनका अंदरुनी मामला है वो setup कर दो तक ही आगे बढ़ता है क्या है वो adjustment last adjustment अच्छा हमारे डेटर्स हमारे डेटर्स याने राहूल हमारा डेटर्स था मेहूल हमारा डेटर्स था ना that means हम लोग मेहूल के क्रेडिटर्स थे question वा स्कुट्स थे हाँ एक मेहूल वा स्क्रेटर्स थे पने राहूल ब्रेटर्स थे प्रेडिटर्स थे करें सिंपल सी बात है मेहुल मेहुल लिमिटेड के उपर टेंशन है कि उसको 5000 देने हैं हमको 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 देने तो हमारे लिए तो हमारा डेटर अब मुझको बोलो जब वो खुदी हमारे अंदर समेट गए तो क्या हम लोग उसके क्रेडिटर्स रहेंगे हमारे डेटर्स गए उसका क्रेडिटर गया डेटर क्रेडिटर रिलेशनशिप जो एस्टबलिश हुआ था वो चला गया तो वो डेटर क्रेडिटर relationship को निकालने के लिए एक entry करेगे और simple rule है liability कम हुई तो debit करो asset कम हुए तो credit करो हमेशा याद रखो asset को कम करना है याने asset credit liability को कम करना है तो liability debit ठीक है यहाँ पे है लिख लेता हूँ asset को अगर debit किया तो यह plus होगा याने बढ़ जाएगा asset को अगर credit किया तो minus हो जाएगा याने assets कम हो जाएगे इसका ही opposite liabilities में ठीक है तो चलो यहाँ पर हम लोग क्या करेगे creditors account debit to debtors account यह जो हमने यहाँ पे दिखा के रखा है creditors और यह debtors इसमें से 5000 अचे जार तो आपस कार्ट माम लाएगा ना तो mail जोल करके बात लो कि कि क्या बोले तो यह हाँ ने ने वो उसका इंट्री उसकी का इंट्री दिया न हम लोगों ने तो नए balance sheet में अपने को करना पड़ेगा नए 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 जो आप balance sheet बनाओगे है उसके अंदर हमको सब दीखाना पड़ेगा balance sheet में हो चंजिस आएगे क्योंकि balance sheet में हमको कितना data का value कितना दीख रहे देखो balance sheet में हाँ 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 बोलो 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 और वो ग्रेडिटर का तो कुछ ने उसका तो कुछ बाये गए नहीं डेटर्स को हमको 5000 लेस्ट करके बताना बोलो यहां तक कोई डाउट बोलो नए balance sheet में आपको करना पड़ेगा adjustment ठीक है यहां तक समझे ओके आप payment कर दो अब क्या कर दो payment कर दो तो payment करने के लिए हमारे पास net payment हम लोग कैसे कैसे payment कर रहे है वह है लिक्वीडेटर को देना पड़ेगा ना पूरा पईशा हमारे लिक्वीडेटर को जो यहां पे creditor बनाके रखा है उसको यहां पे उसका account set up करो लिक्वीडेटर और मेहूल लिमिटेड बरोबर account debit कितना है 8,26,000 और यह किस term में हम लोग payment कर रहे है तू equity shares account percentage दिया है equity का ऐसा जवाब दो equity का थोड़ीना होता है बोलो कितना कभी कभी क्या है न कुछ भी बोलो तो answer आ जाता है हाँ टू 12 12 12% preference shares account कितना पिर टू कितना आया था 30,000 यहां तक कोई doubt नहीं ना अभी एक बात याद रखो जब भी भी capital reserve आएगा यह जय और विरू की दोस्ती यह ऐसा समझो उसके साथ गुडविल का बात अगर है तो दोनों को मिला दो क्यूकि जय और विरू की दोस्ती तो मालूम है कैसी है अरे हिंदूस्तन में रहके शोले नहीं देखा तो आपने क्या किया कुछ नहीं मालूम क्या generation है अभी छोड़ो बात अच्छा है लेकिन यहां पर देखो इस शोट में इन शोट अभी शोले फिल्म की स्टोरी तो नहीं बता सकता लेकिन जय और विरू की दोस्ती की एक दास्तन दी जात क्या होगा एक फ्रतिक बनी गई हुए कि सिंबॉल बन गया सबसे डीप फ्रेंडशिप की स्की जया इन विरू की जया मीता बच्चन ने रोल प्ले किये थे और धर्मेंदरा ने विरू का रोल प्ले किया था चलो छोड़ो या नहीं तो मैं शोले में पापस से चला जाऊंगा पढ़ाई के साथ थोड़ा बहुत ज्यान रखना जरूरी है फिल्मों का भी देखो कैपिटल रिजर्व है न वो एंट्री नंबर 6 कैपिटल रिजर्व अकाउंट डेबिट तू गुडवील अकाउंट मैंने कल भी बताया था कि गुडवील एक कैपिटल लॉस के तरह हम लोग यहां पर ट्रीट करते हैं वह लॉस अपना कुछ हद तक कम हो जाता है क्योंकि गुडवील कमांड कौन करता है जो वो डिजर्व करता हो हमको मिलेगा कुछ नहीं बस खली उसके नाम का हम लोग पैसा दे रहे हैं तो जब भी भी लिक्वीड अपना क्रेडिट केपिटल रिजर्व का बात आएगा तो साथ में अगर गुडवील है तो उसका सेट आफ का एंट्री मार दो यह सेट आफ का एंट्री है अपना लॉस कुछ हद तक कम हुआ उसका एंट्री बरबा अच्छा उसके बाद में ए स्टेट्यूटरी रिजर्व वह एंट्री आप लोग याद राख लेना जब भी भी स्टेट्यूटरी रिजर्व आता है तो वह नए कंपनी की लाइबिलिटी हम लोग बना रहे है अमाल्गमेशन एडजस्मेंट के त्रू एडजस्मेंट अकाउंट डेबिट तू कैपिटल रिजर्व अकाउंट कितना है ए कैपिटल रिजर्व नहीं स्केच्चूटरी रिजर्व यहां तक कोई डव यह फाइव स्टार वाला एंट्री मेंने बताया था क्योंकि यह क्या होता है कि एक्चूली सब रिजर्व समलोग इक्विटी शेर्व अकाउंट में एजस्स कर देते है इक्विटी शेर्व अकाउंट में चला जाता है लेकिन यहाले केश में देखो statutory reserve यहां पर credit effect है इक्विटी शेर्वोल्डर अकाउंट में जाता है जो कंपनी बंद होती है उसके ठीक है एक्विटी शेर्वोल्डर के अकाउंट में उसका एंट्री कर देती है कि equity share capital फलाना फलाना है साथ में resource भी है profit and loss account भी है याने इतना capital है अब ये company बंद रही है तो वो resource absorb करने वाला जो company रहता है वो नहीं रहता है पर doubt तो ये हो गए हमारी general entries कितनी general entries बनी simple पहला entry हमने बनाया business purchase का याने purchase consideration पास की या जिसके अंदर business purchase account डेविट को liquidator को हम लोगों ने creditor बना के रखा और उसका payment हम लोगों ने यहाँ पे set up कर दिया payment किया है याने लिक्विडिटर का account टैली हो गया और ये business purchase को हम लोगी spam में ले रहे याने business purchase भी यहाँ पे टैली हो गया डेविट क्रिडिक बरोबा उसके बाद में ये दो ये दोनों आपसी entry है दो कंपनी absorption में यही एक तकलिफ होती है एक कंपनी दुसरे को एपसॉप करते हैं तो वो दोनों के अंदरुनी transaction होते हैं ठीक है तो उसका setup का अपने को यहाँ पे एंट्री किए जब भी एक capital result दिखेगा तो तूरंत माइंड में आना चाहिए कि वही अपना goodwill है क्या सामने अगर है तो setup का एंट्री मार दो ठीक है और यह अमालगमेशन तेक्निकली स्पीकिंग इडिज अ कैपिटल लौ अरे यह कैपिटल लौ से फ्रैंकली स्पीकिंग बट टेक्निकली वी आर सेंग अट गुड वीज़ु समझे तो अब यह अट एंट्रेस लिख दो उसके बाद में हमारा होगा बैलन्स चीट एस पर रिवाइश शेडियोल 6 आट एंट्रेस फटाफट लगए